सो टुडेस डेट है आज का thirteen of August 2020, मॉर्निंग के 11:30 हो चुके हैं, 31। देख रहा था मैं यहाँ पर मार्केट को, मार्केट देखिए सिंपल सा मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये रेजिस्टेंस जोन बन चुका है आज के लिए मार्केट का, और ये बन चुका है support zone. Almost two and half hours, two hours हो चुके हैं मार्केट खुले हुए। मार्केट गैप अप ओपन हुआ आज, जोन के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। मार्केट इज कंफ्यूज्ड, काफ़ी ट्राई हो रही है नीचे गिरने की, काफ़ी ट्राई हो रहा है अपसाइड मोमेंटम की। मार्केट कंफ्यूज्ड है सर्टन लेवल्स। अगर इसको हम डेली चार्ट पे देखते हैं तो देखिए मार्केट ने बैक टू बैक रैली किया, इसको हम हटा देते हैं। देखिए मार्केट ने बैक टू बैक रैली किया हुआ है। अब रैली करने के बाद यहाँ पर डोजी जैसे बन रहा है, कमज़ोर दिख रहा है मुझे यहाँ पर मार्केट, या थका हुआ मार्केट लग रहा है, लाइक एग्जॉस्ट हो चुका है इतनी अच्छी रनिंग यहाँ पर करके। ओके, एक अपसाइड मोमेंटम, मार्केट कभी भी ऐसा upside momentum directly one go में नहीं जाता है और वो हेल्दी भी नहीं होता है। सो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एक फॉल आ सकता है। अब फॉल आने के हिसाब से लाइक वो तो ट्राई कर रहे हैं, सब रिटेलर्स भी सोच रहे हैं कि कब मार्केट गिरेगा, कब मार्केट गिरेगा। मार्केट हर दिन गैप अप खोल रहा है और अपसाइड मोमेंटम कर रहा है। ओके, सो आज एक्सपायरी का दिन है, वीकली एक्सपायरी है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एक फॉल या प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। लेट्स सी, फिर भी हम देखेंगे कि ये जोन्स के आसपास अपर लेवल्स में और ये लोअर लेवल्स पे कैसे रिएक्शन आता है, उस हिसाब से हम डिसीजन लेंगे हमको बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। सो वेट करते हैं, सो वेट करते हैं। अगर कुछ ट्रेड वगैरह मैं लेता हूँ तो आपको ज़रूर अपडेट करता हूँ। थोड़ा सा एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है मुझे, शॉर्ट कर देंगे इसको हम रफली 270 पे। लॉजिक बहुत सिंपल है ट्रेडर्स, ये ब्रेकडाउन पहले हम सोच रहे थे ये लेवल्स के ऊपर इसने अच्छा खासा फॉल किया हुआ है, फॉल के बाद ये थोड़ी बहुत रिट्रेसमेंट, रिट्रेसमेंट के बाद ये ब्रेकडाउन आया हुआ है। नाउ लेट्स सी कैसे परफॉर्म करता है यहाँ पर। स्टॉप लॉस एंड टारगेट की अगर हम बात कर रहे हैं, हमने शॉर्ट किया है 270 पे, सो 270 का लेवल आ रहा है यहाँ, ये 270 स्टॉप लॉस हम दे देंगे रफली, थोड़ा सा ऊपर देना पड़ेगा, आई थिंक ये ठीक रहेगा लेवल 370 का स्टॉप लॉस एंड इसके अगेंस्ट में टारगेट हम दे देंगे रफली नीचे सपोर्ट की तरह यहाँ एक्ट कर सकता है। 190 का टारगेट देंगे एंड स्टॉप लॉस देने वाले हम 370 का। सो ऑलमोस्ट 289 के आसपास चल रहा है। सो, हम अपना स्टॉप लॉस यहाँ लगा देते हैं। 370 का अपना स्टॉप लॉस है यहाँ। ये हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। टारगेट हमारे रेट से नीचे आ जाता है तो हम लोग 190 का हम लोग टारगेट लगाने वाले traders that will be 80 points of target 8000 का प्रॉफिट होगा। स्टॉप लॉस होगा हमारा 370 का। That target traders हम देने वाले हैं रफली 170 का, ये ठीक रहेगा ट्रेडर्स ये लेवल्स का, क्योंकि इतना फॉल किया है इसके बाद नेक्स्ट स्टॉप मुझे ये लग रहा है एज एन सपोर्ट का, तो 170 का टारगेट रहेगा एंड 370 का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। 370 का स्टॉप लॉस हमने यहाँ पर लगा दिया है। एक बार आई थिंक ये लेवल्स को क्रॉस कर देता है विच इज़ 240 लेवल्स को क्रॉस कर देता है, तो हम अपना टारगेट वगैरह भी लगा देंगे और सक्सेसफुली यहाँ पर ट्राई करेंगे अचीव करने के लिए। फॉल के बाद that's a fall and that's a retracement. Okay, तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पर शॉर्ट किया हुआ है, यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया हुआ है, यहाँ पर ये ड्रॉ हुआ है, ब्रेकडाउन दिया हुआ है। लेट्स सी, वेट करते हैं कैसे परफॉर्म करता है। करंटली अगर हम देखें तो 280, 283 के आसपास चल रहा है, 700 का लॉस बता रही है। लेट्स सी, वेट करते हैं, मैं आपको अपडेट करता हूँ ट्रेडर्स। ट्रेडर्स ये नीचे आ चुका है अराउंड 700 के आसपास, 900 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। So let's keep the target also. Target है हमारा 22,170 का, ये हमने अपना टारगेट भी लगा दिया। ऑलराइट, स्टॉप लॉस है अपना 370 का, टारगेट है 170 का। लेट्स सी, थोड़ा बहुत अच्छे से परफॉर्म करता है ये। ऑलमोस्ट देखिए उसने ये अब ऐसे ब्रेक किया हुआ है। Let's see, hope for the best कि यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये लाइक वॉचेबल एरिया जो होगी ये वाली होगी कि यहाँ पर कैसे रिएक्शन आ रहा है। ऑलराइट, करंटली ऑलमोस्ट कॉस्ट के आसपास चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। स्टॉप लॉस है हमारा 370 का, टारगेट हमने लगाया 170 का। ट्रेडर्स मार्केट आया हुआ है अराउंड 60 55 के आसपास। एज I said कि ये लेवल्स पे मैं ध्यान रखना है मुझे अराउंड विच इज़ 240 लेवल्स जो उसने लो लगाया है अभी ये फॉल का, ये ब्रेक कर देता तो इजी हो जाएगा थोड़ा उसका नीचे आना, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट लेवल्स हैं। 240 से 200 लेवल ये देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ट्रेडर्स की यहाँ पर कैसे रिएक्शन आता है। करंटली अगर हम देखें तो 600 के आसपास प्रॉफिट बजा रहा है। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ ट्रेडर्स। टी 49 48 टारगेट है ट्रेडर्स हमारा 170 का। 26 198 काफ़ी अच्छा फॉल आया है। अराउंड देखिए इसने अभी लो लगाया है रफली यहाँ पर 203 बता रहा है, बट 198 तो मैंने पर्सनली भी देखा। 224 अराउंड 4500 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। बहुत ही सिंपल सेटअप के ऊपर काम किया हुआ ट्रेडर्स, ट्रस्ट मी, सेटअप पे पैसा कमाना बहुत ज़्यादा इजी है। मैं आपको दिखाऊंगा, समझाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। थोड़ा सा मार्केट में आपको ध्यान देना है और इंतज़ार करना है मार्केट आपको कैसे मौका देती है। ऑलराइट, 230, 226 के आसपास चल रहा है। टारगेट है अपना 170 का, 198 का तो उसने लो लगा भी दिया है। लेट्स सी, मैं आपको अपडेट करता हूँ। 3600, 3700 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। यहाँ पर देखिए ट्रेडर्स 172 का लो बता रहा है। गॉड नोस ये इसने कब लो लगाया है 172 का। यहाँ पर तो अराउंड 218 दिखा रहा है और ज़ीरोधा में कैप्चर हुआ है कि आज का लो है 172 और अपना टारगेट है 170 का। सो लेट्स सी, वेट करते हैं। करंटली 4200, 4600 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। मैं सोच रहा था कि मेरा स्टॉप लॉस यहाँ से अब मैं मॉडिफाई कर दूँ और नीचे की तरफ लेके आऊँ। सो स्टॉप लॉस अब हम लेके आएंगे रफली 350 तक लेके आते हैं। चलिए ऑलमोस्ट यहाँ पर हम अपनी रिस्क कम कर देंगे एटलीस्ट। स्टॉप लॉस हमने लगाया 370, अब उसको मॉडिफाई करके 350 तक लेके आते हैं। ये 350 हमने मॉडिफाई कर दिया। लेट्स सी, करंटली 4000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स 0709 और ये अपना टारगेट अचीव हो गया। इसको हम कैंसिल कर देते हैं। सो बुक किया ट्रेडर्स हमने एग्जैक्टली टेन थाउजेंड रुपीज़। क्या सेटअप था देख लेते हैं। मॉर्निंग में पहले हमने क्या डिस्कस किया, मॉर्निंग में ये डिस्कस किया कि डेली चार्ट के ऊपर, ये सब हटा देते हैं, डेली चार्ट के ऊपर ये बैक टू बैक रैली आई है और मार्केट यहाँ पर डोजी जैसा बना रहा है। दैट मीन्स कहीं ना कहीं एग्जॉशन या एग्जॉस्ट होते हुए बैंक निफ्टी मुझे दिख रहा है ये लेवल्स के ऊपर। अब आ जाते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे। छोटे टाइम फ्रेम पे हमने ये डिस्कस किया कि ये एक अपर लेवल है और ये एक लोअर लेवल है।
Right, upper level and lower level, जब हम ऑलमोस्ट ये टाइम पे हम लोग बात कर रहे थे, करेक्ट। तो यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस फेस किया। यहाँ पर देखिए ये ट्रेंड लाइन एक बनाई हुई है मैंने, ये लेवल्स पे अच्छा ब्रेकडाउन था, शॉर्ट करने वाला था, वेट किया मैंने कि थोड़ा रिट्रेसमेंट आता है तो फिर शॉर्ट करता हूँ मैं, तो मेरा स्टॉप लॉस छोटा हो जाएगा, बट उस चक्कर में मुझसे ये ट्रेड अपॉर्चुनिटी छूट गया। अब ये अपॉर्चुनिटी छूटने के बाद यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये एक्चुअली गैप नहीं है, ये ग्लिच है कुछ ज़ीरोधा का। यहाँ पर उसने बड़ा फॉल किया। अब फॉल करने के बाद एक रिट्रेसमेंट तो आनी बाकी है, करेक्ट, रिट्रेसमेंट आएगी उसके बाद फिर फॉल कंटिन्यू कर सकता है, ये इसको बोलते हैं हेल्दी मोमेंटम। अब यहाँ पर मैंने क्या किया, एक रिट्रेसमेंट आई, एक ये ट्रेंड लाइन बनाया, यहाँ पर आपको दिख रहा है एग्जैक्टली ये ब्रेकडाउन 1156। कहाँ ट्रेड लिया है मैंने, देखिए 1159 अराउंड, यहाँ पर आप देखोगे 1156, ये लास्ट किस लग गई, छोटा सा इसको बोलोगे आप लास्ट रीटेस्ट हुआ। एंड फाइनली मैंने ये लेवल्स पे पहले तो रेड बन रही थी बट बाद में क्लोज होते होते ग्रीन, क्योंकि मेरे लेते ही ट्रेड आपने देखा होगा पाँच दस पॉइंट ऊपर चला गया वो, तो ये लेवल से मैंने शॉर्ट कर दिया। अच्छा, उसने रजिस्ट अपना सपोर्ट लेवल भी तोड़ा है, काफ़ी दिन से मार्केट ऊपर भी जा रहा है, एक प्रॉफिट बुकिंग जैसे आज एक्सपायरी है, मैंने आपको ये भी चीज़ क्लियर समझाई, तो उस हिसाब से व्यू पॉइंट मेरा शॉर्ट का था। यहाँ पर मैंने मिस कर दी अपॉर्चुनिटी, यहाँ पर मिली तो मैंने ग्रैब कर दी opportunity. So plain and simple setup ये तो हो गया। चलो आज का सेटअप आई होप आपको एकदम सिंपल वे में समझ में आ गया होगा। और स्टॉप लॉस एंड टारगेट भी बता देता हूँ। अब स्टॉप लॉस कैसा होता है, ये बड़ा कैंडल बनता है जब भी, तो आपको यहाँ नहीं देखना है, पीछे देखना है इसके। आप अगर यहाँ नोट करोगे तो ये लेवल्स के आसपास देखिए अभी भी लगा हुआ है ये, देखिए ये लेवल्स के मैंने आसपास लगा दिया एज एन। अब यहाँ पर सपोर्ट की तरह रिएक्ट किया तो यहाँ पर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, तो मैंने अपना स्टॉप लॉस यहाँ लगा दिया ये लेवल्स पे, सॉरी थोड़ा सा ऊपर था अपना स्टॉप लॉस 370 का, ठीक है। मार्केट जब ये लेवल्स पे आएगा एक रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट कर सकता है, और हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस थोड़ा हमने ऊपर लगा दिया, तो ये सेफ्टी के हिसाब से मैंने यहाँ पर लगा दिया। स्टॉप लॉस यहाँ पर हो गया, टारगेट क्या हो गया, टारगेट हो गया ये आपका सपोर्ट लेवल, ये दिख रहा है आपको, यहाँ पर सपोर्ट की तरह रिएक्शन आया है, रेजिस्टेंस, फिर ये सपोर्ट की तरह रिएक्शन, तो इस हिसाब से मैंने यहाँ पर अपना टारगेट भी लगा दिया। ये हो गया आज का सेटअप। कल के सेटअप के ऊपर काफ़ी लोगों ने कमेंट किया है कि हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना था फिर भी आपने बाइंग क्यों किया। तो अगर आपको हेड एंड शोल्डर पैटर्न का नहीं पता है तो यूट्यूब पे सर्च करो, काफ़ी यूट्यूबर्स ने ऑलरेडी इन चीज़ों के बारे में बता रखा है। हेड एंड शोल्डर पैटर्न आपका अगर नेकलाइन ब्रेक होता है, देखिए ये नेकलाइन है, that's my left shoulder, that's my head, that's my right shoulder. जब ये नेकलाइन ब्रेक होगा राइट शोल्डर के बाद, तब यहाँ पर आपको शॉर्ट करना होता है। इसको बोला जाता है हेड एंड शोल्डर पैटर्न। मैंने कहाँ ट्रेड लिया? मैंने ट्रेड लिया है अराउंड आई थिंक ये लेवल्स के आसपास मैंने ट्रेड लिया हुआ है। तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न तो आपका कंप्लीट ही यहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर तो कंप्लीट ही नहीं हो रहा है, तो मैं किस हिसाब से शॉर्ट करूँ यहाँ पर, कोई सेंस ही नहीं बनता है, राइट। तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न आपने नाम सुना है, आपको आइडिया है, तो वो डिटेल में उसको समझने की कोशिश करो एग्जैक्टली होता क्या है। ऑलराइट, ये मैं आपको गलत नहीं बोल रहा हूँ, ये जस्ट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको अगर पैटर्न वगैरह सीखते हो तो उसकी डिटेल एनालिसिस करो कि क्या है एग्जैक्टली, क्या रूल्स हैं, कहाँ हमको ट्रेड करना होता है। उन चीज़ों को समझने के बाद आप यू कैन से कि हाँ ये मैंने गलत किया या मैंने सही किया। सो आई होप मैंने आपका ये कंफ्यूजन क्लियर कर दिया होगा कि ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ ब्रेक करेगा ये लेवल्स पे, तो हमको शॉर्ट करना था, तो मुझे शॉर्ट करना चाहिए था। मैंने बाय किया हुआ यहाँ हेड के कंप्लीट होते ही, तो यहाँ पर कोई मेरे हिसाब से logical head and shoulder pattern नहीं था जब मैंने ट्रेड लिया तो। सो आई होप कल का कंट्रोवर्सी वाला पार्ट, आज का सेटअप जो था मेरा पूरा आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर देना traders. Thanks for watching. New हो चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब जरूर कर दो। Will see you in the next video.